यहाँ पे आप देख सकते हैं यू गॉट प्रीमियम इंडिविजुअल लिखा हुआ आ रहा है।
Hello everyone, welcome back to another tutorial video. तो गाइज आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Spotify के बारे में और साथ में बात करेंगे कि इसे हम फ्री में कैसे ले सकते हैं। देखिए, अगर आप एक म्यूजिक लवर हैं और आप Spotify प्रीमियम फीचर्स का मज़ा लेना चाहते हैं पर आप भी यार एक भी पैसे खर्च भी नहीं करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पे हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Spotify का मज़ा फ्री में कैसे ले सकते हैं और साथ में Spotify प्रीमियम के सारे फीचर आपको फ्री में ही मिल जाएंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और आपके पास होगा Spotify का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन, वो भी बिल्कुल ही फ्री में। और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात कि अगर आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और एक comment कर देना यार, यही सब हमें मोटिवेट करता है आगे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज बनाने के लिए। तो गाइज आपको Spotify premium free में लेने के लिए देखिए आपको कोई भी ब्राउज़र में ये वाला लिंक ओपन कर लेना होगा जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दे रखा है, और यहाँ पे आपको गेट थ्री मंथ फ्री पे क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करने का ऑप्शन देगा। तो जाहिर सी बात है आपने कभी Spotify अगर यूज नहीं किया होगा तो आपको साइन अप करना होगा। तो यहाँ पे आपको डोंट हैव एन अकाउंट पे क्लिक करना है या नीचे साइन अप फॉर Spotify दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद देखिए आप इधर अपना ईमेल एड्रेस वगैरह इंटर करके भी लॉगिन कर सकते हैं, मतलब साइन अप कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे डायरेक्ट यूज करने वाला हूँ साइन अप विथ गूगल। तो इस पर हमें क्लिक कर लेना होगा। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा, जितना सारा भी आपका अकाउंट होगा जीमेल का वो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको कोई भी एक जीमेल चूज कर लेना है, जो भी आप चाहते हैं उसे चूज कर लीजिए और उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना होगा, तो ये आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, मैं फटाफट कर लेता हूँ। तो यहाँ मैंने सेलेक्ट किया, इधर मेल आपको सेलेक्ट कर लेना है, इधर आपको दोनों पे मार्क कर देना है, यहाँ पे भी आपको मार्क कर देना है और यहाँ पे साइन अप पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेस का टाइम लेता है, मतलब दो चार दस सेकेंड तो ले ही लेगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे प्लान का डिटेल दे रहा है कि क्या क्या कैसे कैसे करना है, तो आप चाहे तो इसे पढ़ लेना। वैसे तीन मंथ के लिए फ्री देता है, उसके बाद आपसे पैसे मांगता है। तो यहाँ पे आपको नीचे आना है, स्टेट अपना चूज कर लेना है। तो मैं यहाँ झारखंड से हूँ तो झारखंड मैंने चूज किया। यहाँ पे देखिए दो तरीके से आप मतलब परचेज कर सकते हैं। एक्चुअल में ये परचेज नहीं बोल सकते हैं, फ्री का ट्रायल ले सकते हैं। यहाँ यूपीआई पे आपको क्लिक करना है और अगर आप इंडिया में रहते हैं तो यूपीआई से बेस्ट ऑप्शन कोई नहीं हो सकता है। और यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी इंटर करना होगा। और ये कहाँ से आपको मिलेगा, देखिए आपको जाना है अपने गूगल पे या फ़ोन पे, जो भी आप चलाते हैं उसमें। जैसे मैंने यहाँ पे गूगल पे ओपन किया तो यहाँ पे देखिए जो ये लिखा हुआ आ रहा है यूपीआई आईडी, इसको आपको कॉपी कर लेना है। ठीक है, वापस से आपको वहीं पे चले जाना है और यहाँ पे आपको वो यूपीआई आईडी पेस्ट कर देना है। ठीक है, पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ नीचे मिल जाता है कंटिन्यू परचेज, इस पर आपको क्लिक करना होगा।
क्लिक करने के बाद एक बार और आपको फिर से कंटिन्यू पे ही क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद देखिए आपके पास ऐसा एक मतलब पॉपअप दिख जाएगा। इसके बाद आपको करना ये है कि आपको जो भी आपने फ़ोन पे या गूगल पे का जो भी दिया हुआ है उस पर आपको एक नोटिफिकेशन आएगा। देखिए यहाँ पे ऑटो पे रिक्वेस्ट का नोटिफिकेशन आ चुका है, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पॉपअप हमारे पास आया। क्लिक करने के बाद इस पर आपको अप्रूव ऑटो पे पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ अप्रूव ऑटो पे करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंटर करना है अपना एम पिन और यहाँ क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अप्रूविंग ऑटो पे हो रहा है। ये पेमेंट के लिए नहीं लिख रहा है कि मतलब पे कर रहे हैं या कुछ भी। ये आपका लगभग एक रुपये काटता है जो कि आपको 24 घंटे के अंदर ही वापस मिल जाता है, ताकि मतलब सामने वाले को समझ में आए कि हाँ भैया ऑटो पे सेलेक्ट हुआ है, अगला आदमी मतलब कोई भी बोट वगैरह नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो पे हमारा ऑन हो गया। अभी आपको चले आना है इस वेबसाइट पे जहाँ से आपने मतलब फ़ोन पे पे स्विच किया था।
यहाँ पे आप देख सकते हैं यू गॉट प्रीमियम इंडिविजुअल लिखा हुआ आ रहा है।
यहाँ पे हो गया, मतलब सारा बेनिफिट आ गया है। अभी आपको ये ध्यान देना है कि आपने जो भी ईमेल एड्रेस यहाँ पे चूज किया था वही आपको Spotify ऐप में भी ओपन करना है। तो अब मैं यहाँ पे आपको Spotify ओपन करके दिखाता हूँ। और गाइस देखिए यहाँ पे आपको करना यह है ना कि आपको जो भी आपने ईमेल या जीमेल यूज किया था उसी से आपको यहाँ पे साइन अप करना है, मतलब सॉरी साइन इन करना है। तो यहाँ कंटिन्यू विथ गूगल करना है हमें। और यहाँ पे देखिए सारा लिस्ट दे चुका है, जो भी हमने मतलब वहाँ पे देखा था वो यहाँ पे भी मिल जाएगा। तो आपको सेम जीमेल अकाउंट चूज करना है। तो मैंने यहाँ पे सेम जीमेल अकाउंट चूज किया। यहाँ पे थोड़ा सा मैं सेटअप कर लेता हूँ फटाफट। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा Spotify ओपन हो गया। अभी आपको यहाँ सेटिंग पे क्लिक करना होगा। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट में प्रीमियम प्लान है हमारा। और यहाँ पे अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमारा पूरा यहाँ पे डिटेल दे देता है। देखिए प्रीमियम इंडिविजुअल एक्टिव है और ये हमारा पैसा कटेगा तीन मंथ के बाद। तो मैंने एक ऑटो पे बंद करना कैसे है उस पर एक वीडियो बना रखा है जो आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।